नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ मैं हूं जी जायसवाल, आप देख रहे हैं target is possible. दोस्तों, पूरे भारत में कोरोना वायरस को लेकर बहुत ही महामारी के बीच वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की तरफ से बहुत ही बड़ा ऐलान किया गया है, जिसमें किसान, मजदूर, बुजुर्ग, विकलांग महिलाओं के लिए बहुत ही बड़ा पैकेज लेके आया गया है, जिसमें सभी को एक साथ एक साथ बेनिफिट मिलने वाला है। इसी के संबंधित पूरी जानकारी मैं आप लोगों को देने वाला हूं कि आप लोगों को क्या बेनिफिट होने वाला है इस नए पैकेज के दौरान। और दोस्तों, इसका नाम दिया गया है इकोनॉमिक बूस्टर डोज। इसी के संबंधित हम लोग विस्तार में जानेंगे कि क्या-क्या लाभ आप लोगों को होने वाला है। इसके लिए आप लोगों को आ जाना होगा भास्कर डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां बताया गया है कोरोना संकट से निपटने के लिए एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ के rahat package ka elaan, वित्त मंत्री बोली कोशिश रहेगी कोई भूखा ना सोए। यहाँ पे आप लोग देखेंगे क्या जानकारी यहाँ पे मिल रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कोरोना संकट से निपटने के लिए वित्त मंत्री ने एक लाख सत्तर हज़ार करोड़ रुपए की rahat package ka elaan किया। उन्होंने कहा है कि सरकार किसी गरीब को भूखा सोने नहीं देगी। कोरोना वायरस संक्रमण फैलने से रोकने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को देश भर में इक्कीस दिन का लॉकडाउन किया लॉकडाउन घोषित किया था। इससे जनजीवन और आर्थिक गतिविधियां ठहर गई। वित्त मंत्री ने क्या क्या ऐलान किए हैं, इससे सबसे पहले हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। लॉकडाउन से प्रभावित गरीबों की मदद की जाएगी। जिन लोगों को तुरंत मदद की ज़रूरत है उन्हें राहत दी जाएगी। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना लाई जाएगी। इसके अलावा यहाँ बताया गया है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न यो, अन्न योजना के तहत 80 करोड़ गरीब लोगों को तीन महीने तक पाँच किलो गेहूं या पाँच किलो चावल अतिरिक्त दिया जाए दिया जाएगा। इसके अलावा एक किलो दाल भी दी जाएगी। यह खाद्य सामग्री राशन के अलावा होगी, यह फ्री दी जाएंगी। किसानों के खाते में दो हज़ार रुपये की किस्त अप्रैल के पहले हफ्ते में डाल दी जाएगी। इससे आठ पॉइंट छः नौ करोड़ किसानों को फायदा मिलेगा। चौबीस मार्च को भी सीतारमण ने कई घोषणाएं की थी। इससे पहले मंगलवार को सीतारमण ने मंत्रालय के अफसरों के साथ मौजूदा हालात पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा था कि अगले तीन महीने तक किसी भी एटीएम से पैसे निकालने पर कोई चार्ज नहीं देना होगा। बैंक खातों में मिनिमम बैलेंस रखने की शर्त को भी खत्म कर दिया गया है। इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने पर पैन आधार लिंक करने की तारीख भी तीस जून तक बढ़ा दी गई थी। इसके अलावा दोस्तों, मैं आप लोगों को यहाँ पे एक बात और बता दूं कि अगर आपका जन धन योजना के तहत खाता खुला था तो इसमें जो भी महिलाएं होंगी उनके खाते में पाँच सौ रुपये की राशि दी जाएगी, जो कि तीन किस्तों में तीन महीने के हिसाब से पाँच पाँच सौ रुपये उनके खाते में दिए जाएंगे। जिन जिन महिलाओं के जन धन खाते खोले गए होंगे उन्हीं को ये लाभ मिलने वाला है। इसके अलावा कोरोना वायरस के कारण अर्थव्यवस्था में आई गिरावट को थामने के लिए बुधवार को अमेरिका ने दो लाख करोड़ डॉलर करीब एक सौ इक्यावन लाख करोड़ रुपए का राहत पैकेज जारी किया है। पच्चीस हज़ार करोड़ का डॉलर फंड ऐसे लोगों के लिए है जिनकी नौकरी कोरोना वायरस के चलते चली गई या जिनका रोजगार प्रभावित हुआ है। ऐसे लोगों तक सरकार सीधे चेक भेजेगी। सालाना पचहत्तर हज़ार डॉलर या इससे कम ग्रास कमाई करने वाले व्यक्ति को बारह हज़ार डॉलर का सहयोग मिलेगा। मौजूदा दरों के अनुसार यह रकम भारतीय रकम में नब्बे हज़ार के करीब होती है। वहीं डेढ़ लाख डॉलर सालाना कमाई करने वाली दंपति को चौबीस सौ डॉलर की मदद मिलेगी। साथ ही हर बच्चे को साथ ही हर बच्चे के लिए पाँच सौ डॉलर अलग मिलेंगे। दोस्तों, ये स्कीम अमेरिका के लिए है, अब ये इंडिया के लिए नहीं है। और इसके संबंधित विस्तारपूर्वक जानकारी के लिए आप लोग gadgetsupdateshindi dot com की ऑफिशियल website पे आ जाएंगे। जिनको प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत पैसे मिल रहे थे उनको अगला पैकेज अप्रैल में दो हज़ार रुपये की राशि में दी जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों ने देखा कि राशन भी आप लोगों को पाँच पाँच किलो दिए जाएंगे। और ऐसे कर्मचारी जिनके पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे की सैलरी आती होगी उनको उनका जो भी ई पी पी एफ करता होगा वे पूरे पैसे का वहन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करेगी। तो आप लोग चिंता मत करें, अपने घर के ही अंदर रहें। जो भी आवश्यकताओं जो भी आवश्यकता वाली चीज़ होगी वे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपके घर तक पहुंचाएगी। तो दोस्तों, इसके संबंधित विस्तार पूर्वक जानकारी लेने के लिए आप लोग किसी भी न्यूज़ की ऑफिशियल website पर जाके इसके संबंधित लगातार अपडेट पा सकते हैं, या फिर gadgetsupdateshindi dot com की ऑफिशियल website पर भी आप लोगों को लगातार अपडेट मिलते रहेंगे। इसके अलावा आप लोग जैसे ही target is possible के यूट्यूब चैनल पे आएंगे तो कम्युनिटी सेक्शन में भी इसके संबंधित मैं लगातार इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देता रहूँगा। इसके अलावा दोस्तों, मैं सोच रहा हूँ कि आज शाम को लाइव आऊँ आप लोगों के बीच। आपके मन में कोई भी सवाल या फिर सुझाव हो तो उस लाइव के दौरान आप लोग मुझसे जुड़ के पूछ सकते हैं। दोस्तों, जानकारी कैसी लगी वीडियो के माध्यम से कमेंट करके जरूर बताइएगा। सो thanks, जय हिंद, वंदे मातरम।